बड़ी विचित्र स्थिति है इस वक्त देश में। भ्रष्टाचार पर रा रहे, दो दो हाथ की स्थिति है भ्रष्टाचार पर। एक और सीबीआई, CBI, ED और इनकम टैक्स है, उसकी छापेमारी है धुआंधार ताबड़तोड़, और दूसरी तरफ विपक्ष की मांग अडानी मामले पर जेपीसी बनाओ। इन दो मुद्दों के बीच में पूरे देश की सियासत घूम रही और इसी के बीच में एक नई परिस्थिति पैदा हो गई। वो नई परिस्थिति ये कि बिहार में सत्ता रूढ़ गठबंधन की जो बड़ी पार्टनर है, बड़ा RJD, उसने मांग कर दी मुख्यमंत्री से, नीतीश बाबू से, कि ऐसा कानून बना दो बिहार में कि ED हो, CBI हो, इनकम टैक्स हो, कोई बिना इजाजत के सरकार के बिहार में घुस नहीं पाए। अब मामला तो बड़ा कठिन हो गया। क्या राज्य ऐसा कानून बना सकते हैं? और अगर बना भी लें तो क्या वो संसद के विशेषाधिकार में हस्तक्षेप नहीं होगा? क्या राज्यों के विधानमंडलों में बने हुए ऐसे कानून न्यायिक समीक्षा पर खरे उतरेंगे कि नहीं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में? क्या राज्य केंद्रीय जांच एजेंसियों के अधिकार क्षेत्र को सीमित कर सकते हैं? ये तमाम बुनियादी सवाल खड़े हो गए। और RJD की ये मांग इसलिए आई, ऐसे समय में आई और इसलिए आई क्योंकि अभी हाल में ही राबड़ी जी से CBI ने पूछताछ की लंबी, फिर लालू जी से की, और उसके बाद 24-25 जगह एक साथ छापे मारे गए, और फिर उसके बाद तेजस्वी यादव को भी CBI ने नोटिस थमाया कि आप पूछताछ के लिए हाजिर होइए। तो इतना सब होने के बाद RJD को लगा कि नहीं, अपने सूबे में ED को, CBI को, इनकम टैक्स को रोका जाना चाहिए। लाख टके का सवाल ये है कि क्या ऐसा संभव है, और अगर ऐसा संभव है तो फिर ये के-, केंद्रीय जांच एजेंसियां क्या लूडो खेलेंगी, क्या करेंगी? हर राज्य कहेगा कि भाई हमारे राज्य में भी आप आएंगे तो हमसे परमिशन लेंगे, तो फिर ये जांच कहां करेंगे?
कोई ना भारत का एक एक इंच भूभाग, एक एक इंच भूभाग किसी ना किसी राज्य का हिस्सा है। और सारे राज्य अगर यही लाइन और लेंथ ले लें तो उसके बाद इन केंद्रीय एजेंसियों के पास हरिद्वार या ऋषिकेश जाके संन्यास ले, ले, ले लेने के अलावा और क्या विकल्प रहेगा? संविधान ने जब कल्पना की कि भाई केंद्रीय एजेंसियाँ होंगी और उनके लिए नियम कायदे बनाए संसद ने, तो ये दिमाग में बात रही होगी कि क्या राज्य इसमें हस्तक्षेप कर सकते हैं या करना चाहिए उनको। और अगर करना चाहिए मान ठीक होता तो संविधान उसमें से कोई रास्ता निकालता कि भाई इन इन परिस्थितियों में राज्यों को अधिकार होगा। लेकिन आज वो परिस्थिति बन गई कि बिहार कह रहा है कि हमारे इलाके में हमसे बिना पूछे नहीं। अब आप सोचिए, मान लीजिए तेजस्वी यादव जी से पूछताछ करने के या RJD के किसी या जेडीयू के उदाहरण के तौर पर कह रहा हूं, किसी बड़े नेता के यहां छापा मारना हो ED को, CBI को, और इन्हीं की सरकार से उसको अनुमति लेनी हो, तो छापे का कोई मतलब रह जाएगा? बताइए। फिर तो CBI को बताना पड़ेगा कि हम इन इस आदमी के यहां छापा मारना चाहते हैं इस कारण से इस समय, तो फिर सूचना तो सार्वजनिक हो जाएगी, फिर उसमें गोपनीय पक्ष कहां रहेगा? ये बड़े सारे सवाल हैं, बड़े सारे पेंच हैं। क्या क्षेत्रीय दलों को अब लग रहा है कि CBI और ED से मुक्ति का एकमात्र रास्ता यही है कि जहां आप सरकार में हैं वहां इनके प्रवेश को सीमित करें, प्रतिबंधित प्रतिबंधित करें? और अगर हां ऐसा लग रहा है तो ये भारत के संघीय ढांचे के लिए भी एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। केंद्र की शक्तियों के खिलाफ एक आ, सवाल खड़ा हो रहा है। आज भाजपा की सरकार है, कल दूसरी की सरकार केंद्र में होगी। क्या कमजोर और अशक्त केंद्र भारत के लिए अच्छा होगा? क्या देश को संभाले रखने के लिए एक मजबूत केंद्र नहीं चाहिए? क्या केंद्र ऐसा होना चाहिए कि उसकी शक्तियों पर जब चाहे कोई राज्य सरकार रोक लगा दे, प्रतिबंध लगा दे? ये तमाम मसले हैं। बड़ी विचित्र स्थिति पैदा हो जाएगी मुझे लगता।
राज्य सरकारों के हाथ में अगर केंद्रीय जांच एजेंसियों का आवागमन और उसकी अनुमति का विषय रहेगा तो जो इन एजेंसियों का केंद्रीय स्वरूप है, रूप है, उसका उचित ही खत्म हो जाएगा। मसला ये नहीं कि सरकार केंद्र में आज भाजपा की है कि किसकी है, कल दूसरे की हो सकती है, परसों तीसरे दल की हो सकती है। केंद्र की सरकार तो रहेगी, पार्टियां बदलती रहेंगी। क्या भारत ऐसी केंद्रीय जांच एजेंसियां चाहता है जिनका आवागमन राज्य सरकारों की अनुमति पर आधारित हो, निर्भर हो? ये बड़ा सवाल है। संविधान ने एक व्यवस्था की कि कुछ विषय केंद्र के, कुछ राज्य के और कुछ कॉन्करेंट लिस्ट के, यानी समवर्ती सूची के, जिनमें राज्य और केंद्र दोनों अपनी अपनी बात कहें। लेकिन कुछ मसले केवल केंद्र के पास रखे गए, उनमें राज्यों का दखल नहीं, और कुछ मसले राज्य के पास रखे गए जिसमें केंद्र दखल नहीं दे। ये केंद्र के की सूची में है। राज्य इसमें क्यों चाहता है, बिहार क्यों चाह रहा है कि ED, CBI और इनकम टैक्स जैसी केंद्रीय एजेंसियां को उनका आना जाना राज्य सरकार की अनुमति से हो? तब आपके सहयोगी दल ने कहा कि भाई ऐसा कानून बनाओ जिसमें ये लोग घुसें तो पहले हमसे परमिशन लें। क्या छापा भी हम ही पे मारना हो तब भी परमिशन हम ही से लें क्या? अब नीतीश बाबू क्या करेंगे?
छापा मारने का सवाल यहाँ नहीं।
अब क्या करेंगे ना?
हेलो,
अरे भाई ये तय आप हम नहीं कर सकते ना। मान लीजिए राबड़ी जी से पूछताछ करने जाना है, लालू जी के घर जाना है, तेजस्वी यादव को सम्मन करना है, तो परमिशन आपसे ही मांगेंगे क्या? तब तो नीतीश कुमार को स्टैंड लेना होगा। अब तो उनका सहयोगी इस जो गठबंधन है, सरकार का सबसे बड़ा घटक दल है, वो कह रहा है कि ऐसा कानून बनाओ। जब आप अलग अलग थे, ये मसला तब से चल रहा है, ठीक, तब आपको कमजोर करने की साजिश तो नहीं थी। तब तो आप आओ, ललन सिंह खुद कह रहे थे कि क्या क्या किया, काम किया लालू प्रसाद यादव ने, वही प्रमाण बांट रहे थे सबूत सबको। आज आप बता रहे हो हमको कमजोर करने ये, अरे तब संजीव बाबू ऐसा ऐसा भी घोर बाठा नहीं करो।
हम ये नहीं कह रहे हैं, आज आज हम ये नहीं हम ये नहीं बोल रहे हैं, बात सुना जाए मेरी।
एक बात, दूसरी बात मैं आऊंगा मनीष बाबू आपके पास। दूसरी बात, मैं बिहार का एक उदाहरण दे दूं। आ, आ, सारिका जी ने भी उसका संदर्भ दिया और संजीव बाबू आपने भी कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए। बिहार में दो बड़े कांड हुए, संजीव बाबू आपको तो स्मरण होना चाहिए, ठीक। दो बड़े कांड हुए जिनका देशव्यापी गूंज हुई, ललित नारायण मिश्रा की हत्या और बॉबी हत्याकांड। क्या दोनों में CBI की जांच हुई? पनवाड़ी तक को पता है कि मसला क्या था, CBI को नहीं पता लगा। किस, इसमें कोई रहस्य है क्या? नहीं पता कि क्या कारण था।
संजीव बाबू, पता नहीं है, और ना हो तो हम बता दें।
मेरा यह नहीं कहना है, आप जांच करें, कार्रवाई करें, जो सिस्टम है वो करें,
बिहार में किसी से पूछ लो जाके, सब बता देंगे कि CBI ने ऐसा क्यों किया।
है ना।
मसला यहीं पर आके उलझ जाता है। सिस्टम से काम करें, कानून से काम करें, तो उसका आशय बीजेपी का ये होता है कि भाई सबसे जांच, किसी की भी जांच हो सकती है। जब जनता दल यूनाइटेड कहता है कि सिस्टम से काम करो, तो उसके पीछे इंप्लाइड एक भावना होती है कि भाई कुछ को तो छोड़ो। लड़ाई सिर्फ वहां पर है कि किसको छोड़े किसको नहीं छोड़े। मनीष पांडे जी, बिहार में आज जो मांग उठी वो कल और तेज हो सकती है, और परसों RJD ऐसी स्थिति नीतीश कुमार के सामने लाके खड़ी कर सकती है कि या तो कुर्सी छोड़ो या कानून बनाओ, जो हम कह रहे हैं वो करो। ठीक, तब क्या स्थिति बनेगी? आज सुबह मैंने एक ट्वीट किया, नवीन पटनायक, नीतीश कुमार और ममता बनर्जी बड़े नेता हैं, बहुत लंबे समय से मुख्यमंत्री हैं, ठीक। और ममता बनर्जी के भतीजे का प्रकरण छोड़ दीजिए तो ममता बनर्जी इंडिविजुअल की बात कर रहा हूं, ठीक। भाजपा के धुर विरोधी हैं, नीतीश बाबू से भाजपा ये लालू प्रसाद यादव से ज्यादा खफा है, उसको लगता है कि हमको नीतीश बाबू ने धोखा दिया। बीजू जनता दल के अध्यक्ष नवीन पटनायक ने बीजेपी के मंत्रियों को मंत्रिमंडल से भगा दिया था, एक तरफा कार्रवाई करके, उनसे नाराज, और ममता जी से तो है ही इनकी छत्तीस का आंकड़ा। इन तीन राज्यों में के मुख्यमंत्रियों को ED, CBI, इनकम टैक्स, फेरा, फेमा और जीएसटी, जीएसटी जितनी एजेंसियां हैं क्यों नहीं बंद करती हैं? कुछ तो सोचना पड़ेगा ना। जब संजीव कुमार ये कहेंगे कि विपक्ष को ही सता रहे हैं सब लोग मिलके, तो उनको इस बात का जवाब देना होगा। फिर नीतीश कुमार के घर आया कोई नहीं, नवीन पटनायक के घर आया कोई नहीं, ममता बनर्जी को किसी ने पकड़ा नहीं, बाकी क्यों पकड़े जा रहे हैं ये तो सोचो। और अब मैं मनोज जी के पास आता हूं, जिस CBI की इतनी लानत मलानत हो रही है, हैं? उस CBI के क्लोजर रिपोर्ट पर कल अखिलेश जी को राहत मिली सुप्रीम कोर्ट से, उनको उनके परिवार को। वो विपक्ष में है, उनका और भाजपा का छत्तीस का आंकड़ा है, उत्तर प्रदेश में वो प्रमुख विपक्षी दल है भाजपा से लड़ने वाले। अब मनोज जी कैसे देखेंगे, अगर CBI को ये तमगा दे देंगे कि ये केवल सरकार के ही नियंत्रण में काम कर रही है, हालांकि मैं उस टाइप का आदमी नहीं, मैं तो बड़ा ब्लंट आदमी हूं, कोई सरकार आज तक ऐसी नहीं हुई मेरे स्मरण में जिसने CBI पर नियंत्रण नहीं रखा, ठीक। फिर भी मैं ये कह रहा हूं कि akhilesh yadav को उसी CBI से राहत मिली कि नहीं मिली। मनोज यादव ने कहा कि संजीव जी कि एक आंख से कब तक देखोगे, अब मैं ये समझ नहीं पा रहा कि एक आंख से देखने का नतीजा akhilesh yadav को क्लीन चिट है, क्लोजर है CBI का, या दोनों आंख से देखने का है मसला, या तीसरी आंख से देखने का मसला है। ये दूसरे चरण में इस पर चर्चा करूंगा कि कितनी आंखों का मामला है ये, क्या? क्योंकि वही अर्जुन वही बाण, दोनों बातें सही नहीं हो सकती कि CBI उनकी जेब में और फिर भी हमको क्लीन चिट मिल जाए, कैसे हो सकता है? मिली ना, आपका प्रताप तो नहीं है क्लीन चिट में, आप तो कह ही रहे हो भाई सारा कुछ कंट्रोल्ड है, तो कैसे मिल गई? फिर बड़ा सवाल उठेगा, एक आंख का नहीं, फिर सवाल उठेगा कि मसला कुछ और है क्या? फिर rjd वाले सवाल नहीं उठाएंगे कि हमारे घर पे छापा छापा मारे जा रहे हैं और उधर क्लीन चिट चल रही है, क्लोजर। फिर तो rjd वाले सवाल उठाएंगे, रिश्तेदारी के बाद भी उठाएंगे, ये मसला है। खैर संजीव बाबू, क्या राज्य सरकारों को केंद्रीय जांच एजेंसियों के मूवमेंट का परमिट देने का अधिकार दिया जाना चाहिए? तब इनके केंद्रीय होने का जो एक वो है औचित्य, वो खत्म नहीं हो जाएगा? अन्यथा संविधान में ये व्यवस्था कर दी जाती कि केंद्रीय जांच एजेंसियां जहां मूवमेंट करेंगी वहां के राज्य सरकार से परमिशन लेंगी। सुप्रीम कोर्ट अपने किसी न किसी जजमेंट में ये बोल देता, नहीं ऐसा तो हुआ नहीं कभी। नहीं ये तो ठीक है भैया संजीव बाबू, अभी मसला ब्यूटी के नहीं, अभी मसला सिर्फ इतना है कि किसी के खिलाफ कोई मसला आ जाए, उसके खिलाफ जांच हो और उसको जेल भेजा जाए कि नहीं भेजा जाए अगर वो विपक्ष का है, या ब्यूटी के अंदर या ब्यूटी वाले पैकेज में ये बात भी शामिल है कि विपक्ष वाले की जांच नहीं करनी है, ऐसा कुछ है क्या?
लेकिन देश के संविधान के तहत साहब जी भ्रष्टाचार
सबने कहा, जोशीले अंदाज में कहा कि भाजपा में जिससे जुड़े जो भ्रष्टाचारी हैं, किसी का वॉशिंग मशीन है, मनोज यादव ने कुछ नाम लिए, कुछ सारिका जी ने लिए, कुछ संजीव बाबू ने लिए, कुछ संजीव भाई ने लिए। मैं मान रहा हूं ऐसी कोई पार्टी नहीं जहां भ्रष्टाचारी नहीं। बिना भ्रष्टाचार, अब भैया रुक, अरे, अरे, अब आप बीच में नहीं बोलिए, मैं फिर आप ही की पार्टी पर बोलूंगा पांच मिनट, फिर चेहरा खराब हो जाएगा मित्र, है ना?
उन पे कार्रवाई होनी चाहिए सर।
अब ऐसा भी नहीं है, आप ठीक है अपने पोस्टर में कहिए हम कट्टर ईमानदार हैं, हमको नहीं पता क्या है, पोस्टर में बोलिए कट्टर ईमानदार है, वो राष्ट्रभक्त बोल रहे हैं, वो देशभक्त बोल रहे हैं, वो कुछ बोल रहे हैं, बोलो सब लोग, वो सामाजिक न्याय का झंडा लिए, लेकिन माल का माल मामला तो माल का ही है, हमको नहीं पता क्या, ये मत समझाइए हमको। खैर मैं एक बात कह दूं ताकि सबके लिए अच्छा रहेगा। अब संजीव बाबू, लोग कहते हैं भाई उनकी जांच कौन करेगा? हाँ, उनकी जांच कौन करेगा, ये बड़ा प्रश्न है।
मुलायम सिंह यादव के परिवार की आय से अधिक संपत्ति का जो मामला था, वो मनमोहन सिंह की सरकार में तो मुकदमे में आता नहीं, उसके खिलाफ मुकदमा सरकार तो जांच करती नहीं। एक सज्जन कोर्ट गए प्रमाण लेके, ठीक, और जांच हो गई। समझिएगा बात को। डॉक्टर सुब्रमण्यम, सब लोग पूछते हैं ना कि कौन करेगा, मैं रास्ता बता दे रहा हूं। मनोज यादव कर सकते हैं, संजीव जी कर सकते हैं, सारिका जी इंडिविजुअली कर सकती हैं, संजीव कुमार कर सकते हैं। भाजपा के सारे लोगों की लिस्ट बनाइए, प्रमाण इकट्ठे करिए, सरकार के बड़े बड़े लोगों के खिलाफ ऐसा ही मुकदमे सुब्रमण्यम स्वामी ने सुप्रीम कोर्ट में किए और अच्छे अच्छे नप गए, अच्छे अच्छे जेल गए। उनमें करुणानिधि, जयललिता जैसे लोग और उसमें सोनिया गांधी और राहुल गांधी जैसे लोग जो आज बेल पर हैं just because of Subramanian Swamy. आप लोग क्यों नहीं करते? हर बहस में यह पूछते हो कि कौन करेगा, मैंने बता दिया, उदाहरण है देश में, आप लोग भी करो। जितनों के नाम आप बताते हो लिस्ट में, सबके विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में जाइए, जांच ऑर्डर होगी। पूर्व में जब कांग्रेस की सरकार थी तो सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ मामला बनाना सुब्रमण्यम स्वामी के कारण, क्या दिक्कत है? जाइए ना, स्वामी नजीर रख चुके हैं एक। मैं तो कहता हूं तेजस्वी यादव को भी जाना चाहिए, अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए, नीतीश बाबू को जाना चाहिए, अखिलेश जी को जाना चाहिए। जब इतनी जानकारी है कि किसने कितने हजार करोड़ खा लिए तो उसको नपवाओ, सुप्रीम कोर्ट जाओ, जाना चाहिए। केवल प्रेस कॉन्फ्रेंस से बात नहीं बनेगी। खैर संजीव बाबू, मैंने मनीष पांडे जी, सारे लोग ये कह रहे हैं कि भाई बाकी सब तो ठीक है, लेकिन केवल विपक्ष वाले ही पकड़े जाएंगे तो बात नहीं बनेगी। अब इसका अर्थ एक तो ये हो सकता है कि भाई विपक्ष वालों को भी मत पकड़िए, तो एक रास्ता ये, या एक रास्ता ये विपक्ष को पकड़िए तो अपने भी पकड़िए। एक प्रश्न खड़ा होता है कि वाजपेयी की सरकार के बाद मनमोहन सिंह की सरकार आई और दस वर्ष चली, ठीक। मनमोहन सिंह की सरकार ने वाजपेयी की सरकार में शामिल लोगों के खिलाफ उन्होंने भ्रष्टाचार किया तो जांच क्यों नहीं की, और की तो उसका रिजल्ट क्या रहा, देश के सामने तो बात आनी चाहिए, इसमें चिल्लाने की कोई बात ही नहीं, बड़ा फेयर बात है। मैं सारिका जी के पास चलूं। सारिका जी, अपनी बचाव की लड़ाई भी लड़िए, लेकिन ऐसा क्यों नहीं हो जाए कि RJD जितने लिस्ट आप लोगों के पास है कि ये लोग भाजपा में आए और पहले ये लोग आ, उसमें व्यस्त थे भ्रष्टाचार में, सबके खिलाफ सबूत लेकर सुप्रीम कोर्ट, मैंने आपको वो रास्ता बताया ना, सुब्रमण्यम स्वामी ने राहुल गांधी को जमानत लेने के लिए विवश कर दिया, जयललिता को जेल में करा दिया, अब तो जन्नत नशीन है वो, ठीक, करुणानिधि भी नहीं रहे, वो भी जेल गए, एक स्वामी के चलते न केंद्र की सरकार बचा पाई, न खुद की सरकार बचा पाई खुद को, उनको। आप लोग ऐसा शुभ काम क्यों नहीं करते सारिका जी?
देखिए अमिताभ जी, अ, सबसे तो मैं पहले मैं आपको
जी नहीं, काम अच्छा है कि नहीं बताओ? वो गलत काम तो नहीं है, अच्छा काम है, उदाहरण सामने है। इतने बड़े बड़े लोग नप गए, राणे भाणे की कोई, कोई किसी की हैसियत जयललिता और सोनिया गांधी के बराबर तो नहीं ना, जिनके नाम ले रहे हैं, मुकुल कौन कौन, शुभेंदु, ये तो, तो छोटे लोग हैं, इनके खिलाफ क्यों नहीं जाते आप लोग?
देख।
CBI-ED के डायरेक्टर या और शायद CBI के भी डायरेक्टर के एक्सटेंशन पर सुप्रीम कोर्ट मामला गया था और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगाई कि आप सरकार के इस अधिकार को प्रतिबंधित नहीं कर सकते। एक दूसरा, कोई राज्य की सरकार ऐसी नहीं जो अपने अधिकारियों को एक्सटेंशन नहीं देती, कोई सरकार ही ऐसी नहीं। ठीक, बिहार में गृह सचिव नीतीश को पसंद है, नीतीश किसी फार्मूलेशन, फार्मूले, फार्मूलेशन में मुख्यमंत्री रहे, वो आदमी आदमी वही रखते, तो क्या उस उसमें फांसी हो जाएगी किसी को? और जब आप ये कह रहे हो कि केंद्र का रहता है तो डायरेक्टर रामलाल रहे, चाहे श्यामलाल रहे, बात तो मानेगा ना। अगर आप ये बात कर, खैर ठीक है। संजीव जी, संजय नहीं नहीं अभी नहीं अभी अभी नहीं अभी no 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 Sanjeev Kumar ji,
एक बात कह दूँ अमिताभ जी, एक बात।
जी।
आपकी स्थिति बड़ी गड़बड़ हो जाती है। लालू यादव पर जितने आरोप लगे वो सब आपके उस उन सब में या तो आपके द्वारा के लोगों के द्वारा लगाए गए, और अगर दूसरे के द्वारा लगाए गए तो उसमें आपने कोरस किया कि हाँ हाँ ठीक कह रहे हो। क्या अब आपको डिफेंड करना पड़ रहा है? बड़ी विचित्र स्थिति है नहीं? अब मैं देख रहा था लोगों ने ललन सिंह के पुराने सारे वक्तव्य वीडियो सोशल मीडिया पर डाल दिए थे, नहीं नीतीश बाबू के डाल दिए थे। संजीव जी, जी जी,
अमिताभ जी, जो आप कह रहे हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के बारे में और पूरे जदयू परिवार के बारे में, हम लोग ना किसी को फंसाते हैं ना बचाते हैं।
जी जी,
आप देख लीजिए, पूरे रिकॉर्ड है, बिहार एक ऐसा राज्य है।
अब आप बचाएँगे नहीं तो साथ कैसे चलेंगे? संजीव बाबू ने कहा कि बुजुर्ग हैं और बीमार हैं लालू जी, अच्छी बात है और वो जल्द पूर्ण रूप से स्वस्थ हों ऐसी कामना है। लेकिन एक बात उनको याद दिला दूं, उनसे ज़्यादा बुजुर्ग थे नरसिंह राव। क्या एक मामले में मुकदमा हो गया दिल्ली में उन पर, हरकारे ने बोला नरसिंह राव बनाम लखूभाई पाठक, नरसिंह राव हाजिर हो, हाजिर हुए। समझिएगा संजीव बाबू, हाजिर होना पड़ा मुंसिफ के सामने, सुन लो।
जी जी।
फिर उनके वकील, वकील बड़े बड़े वकील ने कहा ये बुजुर्ग हैं, इनको कुर्सी दे दी जाए कटघरे में। जज ने कहा कुर्सी नहीं, स्टूल दे दो। कानून ये होता भाई साहब।
आपने कहीं सा उदाहरण देखा?
मेरा यही नहीं कहना, हम
फिर आप ही अभी आप ही तो कह रहे हो कि भाई बाकी किसी से पूछो, लालू जी को नहीं पूछो, आप कह ना। खैर मनोज जी, <clears throat> सुब्रमण्यम स्वामी का एक उदाहरण मैंने दिया और देश के चार बड़े नाम मैंने लिए, जो अभी जितने नाम आ रहे हैं चर्चा में, नारायण राणे से लेकर शुभेंदु अधिकारी तक, वो लोग बहुत छोटे हैं कद में उन लोगों के मुकाबले, जयललिता, करुणानिधि, राहुल गांधी और सोनिया गांधी। क्या उनको ना उनकी सरकारें बचा पाई, ना केंद्र की सरकारें उनके समर्थन से चलने वाली बचा पाई, just because of one man Subramanian Swamy. आरोप थे, साक्ष्य जुटाए, अदालत गए, बड़े बड़े नाप दिए। क्या विपक्ष इस भूमिका में अपने को क्यों नहीं आगे खड़ा करता है कि जिन जिन के बारे में उसको लगता है कि ये लोग चोर हैं और इन्होंने इतने बड़े बड़े घोटाले किए हैं, छोड़िए ना ED, CBI, केंद्र सरकार, सुप्रीम कोर्ट जाइए, वहां से अपने आप काम हो जाएगा। जब मनमोहन सिंह के समय में सोनिया गांधी के खिलाफ मुकदमा हो गया तो इनके खिलाफ क्यों नहीं हो जाएगा? बिल्कुल ठीक बात कह रहे हो। लालू यादव के खिलाफ भाजपा और जनता दल के बड़े नेताओं ने मुकदमा लड़ा, हमको याद है, सुशील मोदी, लल्लन सिंह, ये रविशंकर आते थे दिल्ली, तब आज अखबार में था, मेरे दफ्तर आते थे। आप गए किसी में? शिवानंद जी आप गए? नहीं, आपने मुकदमा किया नहीं ना। शिवराज सिंह के खिलाफ कौन गया अदालत में? आप क्यों नहीं गए? शपथ पत्र जाके जमा करिए और जाइए अदालत, क्यों नहीं जाते? कोई रोक रहा है? रविशंकर, शिवानंद, सरजू राय, ललन, ये सब लोग नहीं आए थे क्या सुप्रीम कोर्ट? ये नेता ही थे, ये मूंगफली थोड़ी बेचते थे। आप लोग क्यों नहीं गए? अरे भाई कलेजा तो जुटाओ भाई, कोर्ट में लफाजी नहीं चलेगी, ये तय है, साक्ष्य देने पड़ेंगे आपको, क्योंकि वहां तो बाहर ही लिखा है लफाजी नॉट अलाउड. लफाजी के लिए ये सब हो सकता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस और टीवी रैली। तेजस्वी जी चले जाए अदालत, क्या कौन रोक रहा है? सुप्रीम कोर्ट जाए और जितनी लिस्ट है सबके खिलाफ कहें कि हम दे रहे हैं सबूत, इनके खिलाफ जांच करवाइए साहब, हुजूर बड़े आदमी है, तत्काल हो जाएगा। संजीव जी की ठीक, एक मिनट जाइए मनोज जी।
सरकार अपनी क्रेडिबिलिटी
संजीव जी, आपकी पार्टी के अध्यक्ष केजरीवाल जी ने एक दौर में दो चार नेताओं को छोड़ के सबको कह दिया चोर है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था, क्या बड़ी लंबी लिस्ट जारी कर दी थी, क्या उसमें से अधिकांश से माफी मांगी कोर्ट के थ्रू, क्या बोले जी हमने तो ऐसे बोल दिया था। तो ऐसे बोलने से तो काम नहीं होगा।
मुकदमा लड़ना होगा तब तो फिर कमर कसनी होगी ना, नहीं तो press conference is okay. Sanjeev Nasiyar ji, भाई आपने अरविंद जी ने गडकरी से माफी मांगी, जेटली से माफी मांगी, शीला दीक्षित से, इन सबसे लिखित माफी मांगी ना कि आपके नेता ने सौ सवा सौ लोगों को चोर कहा माइक लेके, और फिर सबसे गुपचुप गुपचुप चिट्ठी भेज दी, बोले I am sorry. ऐसा क्यों करते हो?
नहीं, देखिए
अरे एक मिनट, नहीं, नहीं, हमको अरे बात काटने से पहले सौ दफा सोच लीजिएगा। आपने जेटली से माफी मांगी लिखित तौर पर, अरविंद ने, अरविंद केजरीवाल ने, आपने शीला दीक्षित से माफी मांगी थी, आपने नितिन गडकरी से माफी मांगी थी, मांगी थी ना?
देखिए अमिताभ जी, आज बात ये नहीं है, बात ये है कि कर
अरे लो फिर आपने ना ना अब रुक जाओ, अब आगे बात आपकी, अब मैं इसी पर उत्तर चाहता था, अब आपने कह दिया आज बात ये नहीं, इसका मतलब इस बात का उत्तर नहीं, छोड़ दीजिए बात, अब ठीक है, ज्यादा मैं उसको कुरेदना भी नहीं चाहता। मैं सिर्फ इसी बात के खिलाफ रहता हूं कि उतना ही बोलिए जितने में सिद्ध कर पाए, लड़ाई कोर्ट में जाए तो खड़े हो पाए आदमी की तरह।
बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। मैं मैं अमि, अमिताभ जी, ED और CBI का मिसयूज, मैं ED और CBI का मिसयूज हो रहा है नहीं हो रहा है इस देश के अंदर?
गुपचुप गुपचुप चिट्ठी लिख के माफी मांग के सिर झुका के मत निकलो यार। ठीक ना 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 अभी रुकना होगा ना, नो ED पीडी कुछ नहीं, अभी ED पीडी कुछ नहीं। संजीव आएंगे आपको, अभी रुके एक नो संजीव नसियार नो, अभी रोकिए इनकी बात।
नहीं नहीं, मिसयूज हो रहा है नहीं हो रहा है? अडानी अडानी नजर नहीं आ रहा।
आ, मसला ये था ही नहीं, मसला था आप बहादुर नहीं, आप कमजोर हैं, झूठी बात बोलते हैं अदालत में, यही ना, नहीं तो माफी क्यों मांगेगा? लालू यादव जी के खिलाफ जिन लोगों ने मुकदमे किए, आज तक किसी ने माफी मांगी नहीं। लालू जी को सजा हुई, कोर्ट से सजा हुई, हुई कि नहीं हुई? क्या ललन सिंह ने कोर्ट में माफी मांगी? नहीं। रविशंकर प्रसाद ने मांगी? नहीं। सरजू राय ने मांगी? नहीं। शिवानंद तिवारी ने मांगी? नहीं। फिर केजरीवाल जी ने क्यों मांगी माफी सबसे? इसीलिए मैं कहता हूं आरोप लगाइए तो पूरी प्रामाणिकता के साथ लगाइए और अंत तक उस पर टिकिए, उसको लॉजिकल एंड तक ले जाइए मित्र। ये कीचड़ उछालने का काम ठीक नहीं।
यहाँ माफी मांगने की बात नहीं है, यहाँ एजेंसीज का जो मिसयूज हो रहा है, एजेंसीज का जो मिसयूज हो रहा है, आप ये बताएं, देश के अंदर ED और CBI का मिसयूज हो रहा है नहीं हो रहा?
नहीं ठीक, अरे लोग बात, अरे भाई लोग, अरे रुक जाइए, ठीक है ठीक है सर। मनीष पांडे, मनीष आ गई बात आ गई, ठीक है। मनीष पांडे, मनीष पांडे, मेरा मसला फिर वही,
आपने खुद कहा आपने डिबेट में, दोनों सरकारें भी करती रही है।
जहां जिसकी सरकार है वो वहां भ्रष्टाचार के खिलाफ निर्मम होके काम क्यों नहीं करे, चाहे राज्य हो चाहे केंद्र हो। भ्रष्टाचार के खिलाफ बिल्कुल निर्ममता से काम हो। मैं तो कहता हूं अशोक गहलोत जी को भी बिल्कुल निर्ममता से काम करना चाहिए, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को करना चाहिए, बंगाल में ममता बनर्जी को, शुभेंदु वगैरह सबके खिलाफ करना चाहिए। ये ये शायद नाराजगी क्या इसलिए है कि भाई जो राजनीतिक वर्ग के लिए भ्रष्टाचार में एक सुविधा का समझौता था वो टूट गया, इसलिए समस्या हो रही है।
वकील साहब आप भी गौर से सुनो, आगे काम आएगी। जो CBI है ना, उसको लेकर बहुत ज्यादा कुतुब मीनार पर मत चढ़ा करो कोई। क्या वो जिस एक्ट से संचालित है वही ना मुख्य होगा। किस एक्ट से संचालित है वो? भाजपा तो तब पैदा भी नहीं हुई थी जब वो एक्ट बना था, ठीक। CBI में रामलाल जाएगा कि मोतीलाल जाएगा, ये सरकार ही तय करती है, चाहे जवाहरलाल जी की हो, चाहे शास्त्री जी की हो, चाहे इंदिरा गांधी की हो, चाहे वाजपेयी की हो, चाहे चरण सिंह की हो। आप समझ गए ना? इसलिए ऐसा भी मत पिक्चर पेंट करिए कि नहीं, नहीं CBI मतलब नहीं नहीं, CBI भी वैसे ही दिल्ली पुलिस स्पेशल एक्ट से चलती है, पता है जानकारी। इसलिए इतना भी हाई तो मत मचाओ यार कि CBI CBI लगे कि नहीं नहीं ये तो अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट से ही चलेगी केवल, ऐसा नहीं है। वो भारत की सरकार के अधीन है। किसने आपसे कहा अधीन नहीं है? Who said this? नहीं आप वकील साहब अब रुक जाइए, अपनी बात केस में कहो, बात तो मनीष सिसोदिया जमानत हो, यहां कहने से क्या लाभ, जाओ दादा कहने से। सत्येंद्र जैन बेचारे कितना दुखी है, साल भर से आप लोग जमानत नहीं कराए उनकी, छोड़ो अब। खैर दूसरी बात मैं कहूं, ED में कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा, ये ट्रांसफर कौन करता है? लंदन से होते हैं? नहीं ना, वहीं से होते हैं ना, सरकार के सिस्टम से। कोई सरकार रहे, मनमोहन सिंह थे तो वो करते थे, नरसिंह राव थे तो वो करते थे, देवगौड़ा थे तो वो करते थे, मोदी हैं तो मोदी करेंगे। क्या दिक्कत है? आप क्या करेंगे क्या? नहीं भाई, लगातार नहीं। तीसरी बात, जज CBI के डायरेक्टर का चयन तीन लोग करते हैं मिलके। जो लोग ये सवाल उठा रहे थे कि CBI का डायरेक्टर, उनको ये समझना चाहिए कि तीन लोग मिलके करते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के प्रधानमंत्री और लोकसभा में नेता विपक्ष। तीन मिलके जिस नाम पर सहमत होते हैं उस आदमी को CBI का डायरेक्टर बनाया जाता। ऐसा नहीं कि इंडिया गेट पे जो पहला आदमी मिल गया चने मुरमुरे खाता हुआ उसी को बुला ले आए, बोले तुम चलो तुम्हें डायरेक्टर बना दे, ऐसे नहीं बना सकता। और भारत में व्यवस्था है कि सरकार पूरी जोर लगा ले फिर भी वो कहे कि हम रामलाल को बनाएंगे और चीफ जस्टिस और एलओपी अगर सहमत नहीं तो नहीं बन पाएगा। इस सच्चाई को तो जानो कि केवल press conference press conference type की राजनीति करोगे कि धक्का धक चाहे जो आरोप लगाओ सट से गली से निकल लो, ऐसा नहीं ना। अब तो इलेक्शन कमीशन के लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चुनाव आयुक्त तो भारत के सब उसी प्रक्रिया से चुने जाएंगे जिस प्रक्रिया से डायरेक्टर CBI चुना जाता है। तो अब इन पे भी आरोप लगाने से गए आप, क्योंकि इनमें चीफ जस्टिस बैठेगा, एलओपी बैठेगा।
जब खड़गे जी के के पैनल में शामिल होते हुए डायरेक्टर CBI तय हो रहा है, भारत के मुख्य न्यायाधीश के चलते हो रहा, के पैनल में है तब हो रहा है, फिर क्या तकलीफ है? इसी तरीके से हमेशा होता था। और इससे पहले ये जानकारी के लिए बता दूँ, जब ये व्यवस्था नहीं थी तब 100 परसेंट प्रधानमंत्री ही करते थे। क्या? जब देश में अविच्छिन्न रूप से कांग्रेस का शासन होता था तो प्रधानमंत्री करते थे, जिस पे मन आ जाए उसी को बना देते थे। अब वो नहीं कर सकता कोई, न ये वाले कर सकते न इनके बाद वाले कर पाएँगे, ये भी समझ लीजिए। ये सब मनमोहन सिंह, अरे नरसिंह राव तक चला, फिर जागृति आ गई, नहीं हो पाया। इतना तो मानो। और दूसरी बात मैं कहता हूँ कि जिन जिन लोगों को लग रहा है कि सामाजिक जीवन में जो लोग राजनीतिक जीवन में भाजपा में आ गए वो भ्रष्टाचार उनके मामले बंद हो गए, उन सबके मामले खुलवाने के लिए मैं निवेदन कर रहा हूं समाजवादी पार्टी से, आम आदमी पार्टी से, RJD से, जेडीयू से और जो नई कांग्रेस सबसे, कोर्ट जाइए, हलफनामा दायर करिए ना, भारत माता की सेवा तो करिए। लेकिन आप नहीं जाएंगे ना। आप यहां रोज बताएंगे कि 300 करोड़ का घोटाला है रामलाल का और 1000 करोड़ का श्यामलाल का। मैं कहता हूं मेरे भाई तुरंत टैक्सी पकड़ो, सुप्रीम कोर्ट जाओ, ये घोटालेबाज तो पकड़े जाए। कोई नहीं जा रहा, मेरी आवाज कोई नहीं सुन रहा। पता भाई ये दावा सब कर रहे हैं कि मुझे पता है कौन कितना बड़ा घोटालेबाज है, मैं शुभेंदु अधिकारी ये और कौन कौन नव राणा और क्या क्या सबको पता है। मैं कहता हूं जाइए, बोले नहीं जाएंगे नहीं। क्यों? बोले प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में अकाउंटेबिलिटी नहीं है ना। अगर आप मुकदमे में जाएंगे तो आप लीगल फ्रेम में अकाउंटेबल हो जाएंगे। वकील साहब गलत तो नहीं का? ने, सब नेता को सबसे बड़ा लाभ मालूम क्या है? क्या बोला और निकल लिया, क्या बहुत झंझट हो जाए तो कहो मेरा आशय ये नहीं था, तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया, और आदमी हो पीछे पड़ जाए तो माफी मांग लो, कह दो भाई चलो सॉरी, क्या। लेकिन अदालत में जब पिटीशन दायर करेंगे, और एक बात कह के बात समाप्त करूंगा, मनोज मेरे छोटे भाई हैं, सतर्कता विभाग में, वकील साहब आप भी सुनो, संजीव बाबू आप भी और सारिका जी आप भी, सतर्कता विभाग में जब आप किसी के खिलाफ चिट्ठी भेजते हैं ना, यूपी में ऐसा है, मेरे ख्याल से बाकी राज्यों में भी होगा, तो पलट के वो उधर से एक चिट्ठी भेजते हैं वकील साहब, कृपया इसको शपथ पत्र पर सत्यापित करें इस जानकारी को। क्या गाल बजाने से नहीं, ये जान लीजिए। सतर्कता विजिलेंस कहती है कि आपने चिट्ठी डाली भाई फलाना फलाने चोर हैं, वो कहेंगे इसको सत्यापित करिए, अपने पूरे पैन नंबर, आधार नंबर की फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड लगाने के साथ शपथ पत्र दीजिए स्टाम्प पेपर पर। अच्छी बात है, किसी पर आप बड़ा आरोप लगा रहे हैं तो इतना कुब्बत तो रखो। मनोज बाबू गलत तो बात नहीं कही, अन्यथा तो सबके लिए ये एंडलेस हो जाएगा, सब किसी भी भले आदमी के चेहरे पर भी कीचड़ लगा के भाग जाएगा कोई। एफिडेविट दो ना कि मैं कह रहा हूं 300 करोड़, 400 करोड़, 5000 करोड़, 10,000 करोड़, और देखिए फिर अदालत में क्या स्थिति बनती। ऐसा क्यों नहीं कर रहे? कोई रोक है नहीं ना? अपने व्यक्तिगत मसले अदालतों में लड़ ही रहे हो ना, देश के लिए भी लड़ लो। मैं सारे विपक्ष के नेताओं से कहता हूं, सुब्रमण्यम स्वामी का करुणानिधि से, जयललिता से, सोनिया गांधी से, राहुल गांधी से कोई जमीन खेत का झगड़ा था नहीं ना? किसी न किसी की भैंस चुराई थी नहीं? उन्होंने इतना पेन क्यों लिया? लिया ना। आप तेजस्वी बाबू क्यों नहीं लेते ये पेन? नीतीश बाबू क्यों नहीं लेते? हालांकि नीतीश कुमार की इस मामले में तारीफ करूंगा, वो बहुत ज्यादा फटे में टांग भी नहीं देते किसी के, वो कूल कूल चलते हैं अपना, ठीक है, भाग्य उनके साथ है। लेकिन बाकी लोग ऐसा क्यों नहीं करते? राहुल जी ने कहा कि आ, साइकिल गुंडागर्दी करती है और हाथी जो है वो रुपया खाता है। एक भाजपा उत्तर प्रदेश की रैली में आके कहा था, उनसे कहा जाता कि शपथ पत्र दो, तब देते नहीं ना। चलिए, राजनीतिक मंचों पर ये छूट रहनी चाहिए नेताओं को कि भाई बोल के निकल जाते हैं, लेकिन अदालत में तो जाएंगे तो फिर तो कानून के दायरे में जाना पड़ेगा। मित्र, मैं चाहता हूं, समूचे विपक्ष से अपील करता हूं, जितनी शिकायतें आपको टीवी के मंचों पर हैं उन शिकायतों के निस्तारण के लिए अदालत जाइए। दो उदाहरण, सुब्रमण्यम स्वामी और लालू जी का केस। कौन कौन लोग पैरवी कर रहे थे, मैंने उनके नाम भी ले दिए, वो सब लोग अभी हैं, अपनी जेब का पैसा लगा के आते थे दिल्ली, तब बड़े नेता भी नहीं थे ये लोग, है ना? क्यों नहीं आप लोग जा सकते? अरविंद केजरीवाल कर दे मुकदमा, वो भी तो सबको जानते हैं, कर दे मुकदमा, चार बड़े वकील खड़े करें। नहीं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस से बाहर निकलिए, अदालत के आंगन में आइए, दूध का दूध पानी का पानी करिए। धन्यवाद।